हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं फिर से आप सभी के साथ एक बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ Besan roll की बहुत ही टेस्टी रेसिपी। अगर आप एक बार बनाएंगे तो उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। तो आप ज़रूर बनाएं, ज़रूर ट्राई करें इसे। और आप सभी को मेरी वीडियो पसंद हो तो आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे इसे बनाने के लिए मैंने एक बाउल भर के बेसन ले लिया है। बेसन को मैंने पहले ही अच्छी तरह से चलनी से साफ़ कर लिया है। उसके बाद मैंने भर के बाउल में रख लिया है। अब पूरा बेसन हम इस तरह से किसी बड़े बर्तन में डाल देंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच यहाँ पे हम मिक्स मसाला इसमें डालेंगे, आधा चम्मच यहाँ पे हम मिर्च डाल देंगे पाउडर, और साथ में यहाँ पे हम डालेंगे हल्दी पाउडर आधा चम्मच, और यहाँ पे आधा ग्लास पानी डाल के हमें इसको अच्छी तरह से फेंटना है, यानी कि इसका हमें घोल तैयार करना है। तो इस तरह से हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए और इस घोल को अच्छी तरह से चला के हमें फेंट लेना है। तो बेसन का घोल हमारा रेडी है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए और इसको मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है और पतला घोल मैंने यहाँ पे बेसन का तैयार करके ले लिया है। अब इसको एक प्लेट से ढक के हम साइड में रख देते हैं। तो अभी हमें कच्चा मसाला तैयार करना है। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने पाँच छः लहसुन की कलियाँ ले लिए हैं, साथ में मैंने छः सात यहाँ पे लाल खड़े मिर्च ले लिए हैं। अब इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे सरसों। तो काला वाला सरसों हमें इसमें दो चम्मच भर के डाल देना है और एक चम्मच यहाँ पे हम इसमें जीरा ले लेंगे। तो अब इन कच्चे मसालों को हमें सिलबट्टे पे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के पतला पीसना है। अगर आपके पास सिलबट्टा नहीं है तो आप ग्राइंडर जार में भी थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए और इसको पतला पीस सकते हैं। तो मसाला हमने देखिए पतला पीस लिया है। अब इसको एक बाउल में हम निकाल लेंगे। एकदम मसाला जो है पतला पीसना है। मैं देखिए सिलबट्टे पे इसलिए पीस रही हूँ क्योंकि सब्जी सिलबट्टे वाली जो मसाले होते हैं ना, उससे सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। अब यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर देखिए लोहे का तवा मैंने गरम कर लिया है और इसका फ्लेम मैंने गरम करने के बाद एकदम लो रख दिया है। अब इसके ऊपर हम तेल अप्लाई कर लेंगे, यानी कि तेल हमें इस पर भर के लगा देना है। और गैस का फ्लेम ध्यान रखना है कि तेल लगाने के बाद एकदम हमें लो रखना है। अब इसके ऊपर देखिए बेसन का जो घोल है हम थोड़ा-थोड़ा डाल के और यहाँ पे हम रोल तैयार करेंगे। तो देखिए आराम से हमें इस तरह से एकदम आराम से हम गोल गोल घुमाते हुए बेसन को और इस तरह से तवे के ऊपर फैलाएंगे। आपको बिल्कुल भी यहाँ पे जल्दबाजी नहीं करना है, एकदम आराम से आप इस तरह से देखिए आराम आराम से घुमाते जाएंगे। बेसन का जो घोल है तवे के ऊपर बहुत ही आराम से इस तरह से फैलता जाएगा गोल में।
अभी देखिए फैला लिया है, इसके बाद फिर से हम किनारे से इस पर तेल लगा देंगे। तो अब इस रोल को हम एक तरफ अच्छी तरह से सिकने देंगे। कम से कम दो से तीन मिनट तक हम गैस लो रखते हुए इसको सिकने देंगे। तो अब दो तीन मिनट के बाद हमें देखिए पलटे की मदद से सभी तरफ से हमें छुड़ाते हुए चेक कर लेना है कि रोल हमारा एक तरफ से अच्छी तरह से सिका है या नहीं। तो देखिए रोल हमारा अच्छी तरह से सिक गया है क्योंकि पलटे से बहुत ही आसानी से तवे पर से ये छूट रहा है। तो सभी तरह से हमें इसको छुड़ा लेना है। अब यहाँ पे हम चाकू ले लेंगे और चाकू की मदद से इस तरह से हम देखिए इसको रोल करेंगे। एकदम आराम से हम रोल करेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से दूसरी तरफ ये सिक चुका है और हमें इस तरह से इसको मोड़ देना है। तो इस तरह से हमारा बेसन का एक रोल परफेक्ट तैयार हो गया है और ऐसे ही हम दूसरा भी तैयार करेंगे। तो अभी देखिए तवे पे तेल लगा दिया है, इसके बाद हम थोड़ा सा घोल डाल देंगे और इस तरह से आराम से हमें देखिए घुमाते हुए बेसन को हमें तवे के ऊपर अच्छी तरह से चारों तरफ से गोलाई में फैला लेना है, पतला फैला लेना है। अब इसको हम ये देखिए सभी तरफ से छुड़ा लेंगे दो तीन मिनट के बाद। ये जो रोल है एक तरफ बहुत ही अच्छी तरह से सिक गया है। अब फिर से हम चाकू की मदद से ये देखिए इस तरह से इसको रोल करेंगे। तो देखिए ये रोल हमारा बेसन का परफेक्ट तैयार हो गया है। अब इसको हम निकाल के प्लेट में रख लेंगे। तो इसी तरह से हम जितना घोल बचा हुआ है बारी बारी से सारे रोल को तैयार करके रख लेंगे। अब यहाँ पे देखिए मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई गरम कर लिया है और इसमें कम से कम तीन से चार चम्मच सरसों का तेल डाल देना है। जैसे तेल गरम हो जाए इसमें हमें एक चम्मच भर के जीरा डाल देना है तड़के के लिए। और जीरा जैसी चटक जाए अच्छी तरह से, हमने देखिए सिलबट्टे के ऊपर जो मसाला हमने तैयार किया था कच्चा, इस पूरे मसाले को हमें तेल में डाल देना है। और गैस का फ्लेम यहाँ पे लो रखते हुए मसाले को हमें अच्छी तरह से पकाना है ताकि जो मसाले का कच्चापन है वो बिल्कुल भी सब्जी में ना आए। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे। तो जो बाउल में देखिए मसाले लगे हैं, थोड़ा सा पानी डाल के उसको साफ करके कढ़ाई में डाल दिया मसाला। अब इसके बाद इसको हम लो फ्लेम पे अच्छी तरह से पकाएंगे कम से कम तीन से चार मिनट। अब यहाँ पे देखिए हम थोड़ी सी इसमें हींग डाल देंगे, पाचन शक्ति के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। और इसके बाद फिर से हम मसाले को चला चला के अच्छी तरह से पका लेंगे। देखिए मसालों ने जो है तेल भी छोड़ दिया है, तो यानी कि मसाले पक चुके हैं। अब इसमें हम दो चम्मच मिक्स मसाला ऐड कर लेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैं ले रही हूँ देगी मिर्च, तो कलर के लिए मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि मिर्च मैंने पहले भी डाल दिया है। आधा चम्मच यहाँ पे मैंने गरम मसाला डाल दिया है। इसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के और इन मसालों को हमें फिर से अच्छी तरह से कम से कम दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे पका लेना, यानी कि जब तक मसाले तेल नहीं छोड़ देते तब तक इन मसालों को हमें पकाना है।
तो देखिए मसालों ने तेल छोड़ दिया है। अब यहाँ पे दो लाल टमाटर मैंने मीडियम साइज़ के कट कर लिए हैं, इनको भी इसमें हमें डाल देना है। और यहाँ पे हम डालेंगे नमक। एक बात का यहाँ पे खास ध्यान रखना है कि रोल में भी हमने नमक डाला है, तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालें। अब देखिए फिर से इन सभी चीज़ों को हमें मिक्स करना है अच्छी तरह से, यानी कि पका लेना है। तो ढक के कम से कम दो मिनट तक इसको पका लेंगे। तब तक जब तक मसाले पक रहे हैं तब तक यहाँ पे देखिए जो बेसन का रोल है इसको हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक प्लेट ले लेना है और चाकू की मदद से इसको हम कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम ये जो बेसन का रोल है इसको आप अपने पसंद से जैसा चाहे वैसा कट कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने इस तरह से चौकोनी चौकोनी मैंने कट कर लिए हैं। दूसरा रोल ले लेंगे और इसको हम बर्फ़ी शेप में कट कर लेंगे। तो आपको जैसा भी शेप पसंद हो इसका उस हिसाब से रोल को कट कर लें। तो बेसन का पूरा रोल हमने कट कर लिया है और यहाँ पे दूसरी तरफ देखिए मसाला हमारा पक के हो गया अच्छी तरह से तैयार। मसाले ने पूरा तेल छोड़ दिया है और जो मसाले का कलर है वो भी बहुत ही अच्छा आया है। अब इसमें हम दो गिलास भर के पानी डाल देंगे। तो बड़े गिलास का मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ और उसके बाद पूरा हमें मिक्स कर लेना है पानी के साथ मसाले को अच्छी तरह से और इसको हम ढक के कम से कम मीडियम फ्लेम पे आठ से दस मिनट तक अच्छी तरह से इसको पका लेंगे। तो अभी आठ मिनट हमारे पूरे हो चुके हैं और हम प्लेट को हटा लेते हैं। तो ये देखिए हमारी ग्रेवी जो है बहुत ही अच्छी तरह से पक के हो गई है तैयार और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। और इसमें हम डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। तो धनिया मैं पहले ही डाल रही हूँ क्योंकि देखिए बेसन का रोल डालने के बाद अगर हम धनिया डाल रहे हैं तो चलाने, चलाएंगे तो रोल हमारा टूट सकता है। तो इसीलिए धनिया आप पहले ही डाल दें और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ बेसन का रोल। तो एक एक करके हम कढ़ाई में रोल को इस तरह से आराम से छोड़ते जाएंगे। तो बेसन का कटा हुआ सारा रोल देखिए मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। अब इसके बाद बीच में हमें हल्का सा चला लेना है, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं चलाना है, नहीं तो रोल जो है सॉफ्ट है, टूट सकते हैं। और यहाँ पे देखिए सारा रोल डालने के बाद हम गैस ऑफ कर देंगे और हमारी ये बेसन की रेसिपी बनके हो गई है तैयार। बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आप इसे चावल रोटी के साथ खाइए, बहुत ही मज़ा आने वाला है। आप सभी को मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। मेरी वीडियो पसंद हो तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करिए। Thank you मेरा वीडियो देखने के लिए। Bye bye.